बॉलिवूट की खुबसूरत और टाइलेंटिड एक्ट्रेस काजोल के सिनेमा में 30 दशक पूरे हो गई हैं 1992 में डेब्यू करने के बाद से काजोल ने एक से बढ़कर एक परफोर्मेंस दिया है और दर्शकों का दिल भी जीता है काजोल के खाते में कई हिट फिल्में शुमार है और शिनेमा में 30 साल पूरे होने पर अभिनेता अजे देवगन ने उन्हें बदाई दिया है अजे देवगन ने एक सोशल मीडिया पोस्ट किया है और काजोल के लिए एक पेशल नोट लिखा है बोलीवुड अभिनेता जिदेवकन ने सोशल मीडिया पोस्ट में काजोल को बोलीवुड में 30 साल पूरे करने पर बदाई दिया जिदेवकन ने फिल्म तानजी से एक तस्वीर शेयर की है जिसमें उनके साथ काजोल नजर आ रही है तस्वीर के साथ कैप्शन में अजे ने लिखा है सिनेमा में 30 दशक और तुमने भोध बढ़िया किया है सच कहूं तो सिर्फ अभी शुरुवात है आने वाले भोध सारे अचीवमेंट्स फिल्में और यादों के लिए आपको बता दे की काजोल ने अपने दम पर अपने लिए एक बड़ा मुकाम बनाया है काजोल ने फिल्म बेखुदी से बॉलिवोड डेब्यू किया था बेखुदी 31 जुलाई 1992 को रिलीज हुई थी जिसमें काजोल के साथ कमल साथ ना नजर आए थे फिल्म का निर्देशन राहूल रैवल ने किया था फिल्म में काजोल ने रादिका का किरदार निभाया था वहीं फिल्म में काजोल के मा के किरदार में तनूजा नजर आए थी